दोस्तों, Machinery ज्ञान यूट्यूब चैनल की एक और नई वीडियो में मैं ओम प्रकाश आप सभी किसान भाइयों को बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, सोनालिका का एक और नया मॉडल यहां पर आ चुका है। आप देख सकते हैं फोर व्हील ड्राइव मॉडल है और इसकी जो डिज़ाइन है वो देख सकते हैं, क्लासिक डिज़ाइन के साथ ये आया है। और फ्रंट एक्सल सबसे पहले आप इसका देखिए, ये पहले जो आता था करारो का एक्सल और दाना एक्सल उससे भी अलग है। मैं आपको करारो एक्सल वाला एक ट्रैक्टर दिखाता हूँ। ये देखिए, सोनालिका का जो करारो एक्सल है उसकी डिज़ाइन कुछ इस तरह से है। यहाँ पर यहाँ पर बॉक्सी टाइप का डिज़ाइन है और यहाँ पर पतला है। बहुत ही अलग तरीके से करारो का एक्सल आता था। वहीं इसकी दाना एक्सल में अगर आपको दिखाऊं तो दाना एक्सल का जो डिज़ाइन है वो आप देख लीजिए, बिल्कुल स्ट्रेट आता था, जो जॉन डियर में भी आता है, बिल्कुल इसे दाना एक्सल कहते हैं। लेकिन ये जो एक्सल आप देख पा रहे हैं ये सबसे अलग है, बिल्कुल आप देख सकते हैं एक स्ट्रेट तरीके से यहाँ पर आया है। यानमार में हमने देखा था इस तरह का एक्सल यानमार में लगा हुआ था, वही सेम एक्सल जो है अब सोनालिका अपने ट्रैक्टर में दे रहा है। इसमें आप देख सकते हैं आगे की तरफ पावर स्टीयरिंग माउंट है और पावर स्टीयरिंग का रॉड जो है वो दोनों तरफ है, यानी ड्यूअल एक्टिंग टाइप का पावर स्टीयरिंग है। और पावर स्टीयरिंग का रॉड जो है वो सामने की तरफ दिया हुआ है। कंपनी का दावा है कि ये पहले से और भी अच्छा है, क्योंकि जब पीछे पावर स्टीयरिंग का रॉड रहता था तो दिक्कत होता था। ये चीज़ जो है जैसे कि यहाँ देख सकते हैं, ये चीज़ यहाँ पर कटता था। कंपनी मतलब कस्टमर लोग ऐसा कहते थे कि ये चीज़ कट जाता था, लीकेज होता था यहाँ पर। तो इस चीज़ को ध्यान में रखकर जो है सोनालिका ने इसमें काफ़ी चेंज किया है और ये चीज़ दिया है। एक और चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर देखिए एयर ब्रीदर, ये आप देख पा रहे होंगे। पहले जो एक्सल आता था उसमें नट दिया गया था यहाँ पर। ये चीज़ सोनालिका ने काफ़ी अच्छा किया है, क्योंकि देखिए जब ट्रैक्टर को हम चलाते हैं तो लगभग 100 से 200 घंटे में यहाँ पर आपको नट खोलना आता है। जो अंदर गर्म हुआ होता है उसको निकालने के लिए नट खोलना होता है, लेकिन इसमें एयर ब्रीदर कंपनी ने दे दिया है, जिसकी वजह से बार बार आपको नट खोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिकली ही काम करेगा। ये चीज़ जो है सोनालिका ने काफ़ी सुधार किया है। दोस्तों, ये ट्रैक्टर है सोनालिका का brand new D I seven four five triple I. Sonalika का ये नया मॉडल है, यानी सात सौ पैंतालीस थर्ड DLX मॉडल वाला ट्रैक्टर है। फोर बाई फोर की ब्रांडिंग आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये ब्रांड न्यू ट्रैक्टर है। मैं आपको इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट भी दिखा देता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये मॉडल जो है ये 2023 का मॉडल है, पहले महीने में ये मैन्युफैक्चर हुआ है। और बाकी सारे स्पेसिफिकेशन भी देख सकते हैं। Sonalika 745 थर्ड HDM। अगर हम इसके पीटीओ पावर की बात करें तो देख सकते हैं 45 HP की जो पीटीओ पावर है आपको मिलने वाला है। इसके अगर हम एसएफसी की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 250 ग्राम पर किलोवाट आवर के हिसाब से और एक सौ चौरासी ग्राम पर हॉर्स पावर हिसाब से ये डीजल खपत करता है।
तो आप कैलकुलेट कीजिएगा ये कैसा है। देखा जाए तो लगभग छः लीटर डीजल खाएगा एक घंटे में रोटावेटर पर। बाकी अगर हम इसके इंजन की बात करें तो वही सेम इंजन है, तीन हज़ार पैंसठ सीसी का इंजन है, तीन सिलेंडर वाला आईटीएल ही इसको मैन्युफैक्चर करता है। और तीन सिलेंडर का बोश का जो है आपको यहाँ पर पंप देखने को मिल जाएगा। बाकी सब कुछ डिज़ाइन सेम है, यहाँ पर आपको, यहाँ पर जो है आपको वाटर फ़िल्टर मिल जाएगा, यहाँ पर डीजल फ़िल्टर मिल जाएगा जो कि सिंगल टाइप का है। पहले ड्यूअल आता था लेकिन अब सिंगल कर दिया है कंपनी ने। इसका अगर हम नीचे से देखें तो नीचे का जो एक्सल है वो देख सकते हैं, स्ट्रेट बहुत ही अच्छी तरीके से इसको मैं डिज़ाइन किया गया है, लोहे का प्रोटेक्शन दिया गया है, ठीक है, बढ़िया है। ग्राउंड क्लियरेंस भी ठीक ठाक है पहले से। बाकी टायर साइज़ की बात करें तो टायर साइज़ देख सकते हैं, आगे का टायर यहाँ पर नौ पाँच बीस का आगे का टायर मिल जाएगा। और यहीं पिछला टायर की बात करें तो पिछला टायर पिछला टायर आप यहाँ पर देख सकते हैं, चौदह नौ अट्ठाईस का पिछला टायर भी मिल जाएगा। दोनों ही जो है हाई लॉक टायर है, क्योंकि हमारे उड़ीसा में पडलिंग का काम ज़्यादा होता है तो हाई लॉक टायर ही आता है। इस ट्रैक्टर में आगे की तरफ कोई बम्पर नहीं है, लेकिन बम्पर भी इसमें मिल जाता है लगभग पचास से साठ के जी का। और आगे आप यहाँ पर देख सकते हैं, आगे भी एक हिच कंपनी फिटेड ही दिया गया है। इस ट्रैक्टर में बैटरी जो है आगे की तरफ नहीं दिया जाता है, बैटरी को जो है साइड पैक करके माउंट किया जाता है, जो कि काफ़ी बढ़िया है। वहीं इस तरफ अगर हम देखें तो इस तरफ यहाँ पर टेंडम पंप मिल जाएगा, ये पावर स्टीयरिंग के लिए और ये हाइड्रोलिक के लिए। यहाँ पर अल्टरनेटर मिल जाएगा, यहाँ पर आपको जो है ये इंजन ऑयल फिल्टर है, यहाँ पर हाइड्रोलिक ऑयल फिल्टर, इस तरह के सारे चीज़ जो है इसमें मिल जाएगा। बाकी जो बॉडी की डिज़ाइन है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर सोनालिका इंटरनेशनल का जो बैजिंग है वो इंजन में यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। बाकी प्लेटफॉर्म आप देख सकते हैं, मैं आपको गियरबॉक्स भी दिखाने वाला हूँ। गियरबॉक्स में भी काफ़ी कुछ सुधार कंपनी ने किया है, तो चलिए गियरबॉक्स देखते हैं। बाकी ट्रैक्टर की लुक्स आप देख लीजिए, साइंस इसका जो एग्जॉस्ट है वो कैसा है, प्री क्लीनर आप देख लीजिए, ये क्लासिक डिज़ाइन के साथ आता है। वहीं साइड लैंप की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं साइड साइड में जो है यहाँ पर आपको एलईडी प्रोजेक्टर सब कुछ मिल जाएगा और बीच में हेलोजन का लाइट मिल जाएगा। साइड में आपको यहाँ पर एक टूल बॉक्स मिल जाएगा जो कि ये भी लोहे का है। और ऊपर चढ़कर देखते हैं ऊपर क्या क्या सब कुछ सुविधाएं दिया गया है। तो सीट देख सकते हैं, सीट वही सेम सीट जो पहले मिलता था वही। वहीं गियरबॉक्स देख सकते हैं, गियरबॉक्स में काफ़ी कुछ सुधार किया गया है। तो पहले आपको जो है यहाँ पर हाई और लो मिलता था और रिवर्स का ऑप्शन मिलता था, लेकिन अब जो है कंपनी ने लो मीडियम हाई का ऑप्शन यहाँ पर दे दिया है। यानी कुल मिलाकर देखें तो इस तरफ जैसे कि आप देख सकते हैं इस तरफ जैसे कि आप देख सकते हैं रिवर्स के साथ फोर स्पीड का गियर ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, यानी टोटल जो है बारह फॉरवर्ड प्लस तीन रिवर्स का गियर बॉक्स जो है अब सोनालिका अपने इस ट्रैक्टर में दे रहा है। वहीं इंडिपेंडेंट पीटीओ भी जो है आपको यहाँ पर मिल जाएगा। बाकी सारा जो डिस्प्ले मीटर सब कुछ आप यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से कंपनी यहाँ पर डिज़ाइन करके दे रहा है। वही सेम जो पहले आता था सब कुछ सेम है। डीजल टैंक की बात करें तो यहाँ पर साठ लीटर की कैपेसिटी वाला डीजल टैंक मिल जाएगा। क्लच की बात करें तो क्लच तो मैंने बता ही दिया, आई पी टी ओ मतलब इंडिपेंडेंट पी टी ओ इसमें मिल जाता है, मतलब डबल क्लच इस ट्रैक्टर में आपको मिल जाएगा। पीछे की तरफ अगर हम बात करें तो पीछे आप देख सकते हैं पीछे का लुक्स कुछ इस तरह है। यहाँ पर आपको जो है डबल डिस्ट्रीब्यूटर मिल जाएगा, यानी दो कपलिंग यहाँ पर आप जोड़ सकते हैं एम बी प्लव या फिर कोई भी बड़ा इम्प्लीमेंट चलाने के लिए। हाइड्रोलिक लिफ्टिंग कैपेसिटी की बात करें तो कंपनी ने ये भी काफ़ी सुधार किया है। अब जो है ये ट्रैक्टर बाईस सौ के जी की लिफ्टिंग कैपेसिटी के साथ आता है, पहले दो हज़ार के जी का आता था। बाकी रियर एक्सल आप देख सकते हैं, rear axle inboard reduction type का रियर एक्सल इसमें मिल जाएगा। पीछे से जो लुक्स है वो कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। साइड में आपको सिल्वर और बीच में आपको ब्लू कलर का आपको मिल जाएगा। ये रिवर्स पीटीओ का साइन आप देख सकते हैं। हाँ, इसमें पीटीओ की बात करें तो 45 HP की पीटीओ पावर और मल्टी स्पीड के साथ रिवर्स पीटीओ का ऑप्शन भी जो है इसमें मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इंडिपेंडेंट यहाँ पर जो है ट्रॉली टिपिंग का काम करने के लिए यहाँ पर लीवर भी दिया गया है। एक और सबसे महत्वपूर्ण बात अगर हम इस ट्रैक्टर की टॉर्क की बात करें तो ये ट्रैक्टर जो है तीन हज़ार पैंसठ सीसी का इंजन के साथ आता है और 1900 रेटेड आरपीएम पर जो है ये ट्रैक्टर 205 न्यूटन मीटर का टॉर्क जो है प्रोड्यूस कर देता है। तो ये थी जानकारी दोस्तों सोनालिका के इस नए ट्रैक्टर के बारे में। पावर प्लस की ब्रांडिंग आप यहाँ पर देख सकते हैं, यानी ट्रैक्टर जो है Sonalika D I सात सौ पैंतालीस third power plus four by four D L X model है, ये टॉप मॉडल कह सकते हैं इसे। इसकी अगर हम प्राइस की बात करें तो लगभग साढ़े नौ लाख हमारे उड़ीसा में है। अलग अलग राज्यों में अलग अलग प्राइस होता है, आप अपने राज्यों में पूछ लीजिएगा डीलर से। तो यही थी जानकारी दोस्तों आज की इस वीडियो में। आशा करता हूँ ये वीडियो जो है आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा और हमारे इस नए चैनल को, हमारे इस नए मशीनरी ज्ञान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो इस वीडियो में तो बस इतना ही दोस्तों। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।